हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे? I hope कि आप सब बहुत बहुत अच्छे से होंगे और मेरे चैनल में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है और होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो ये दो बजे का टाइम से मैंने जो है दाल फूलने के लिए डाल दिए थे सुबह में और बेसन जो है तैयार किए थे मिक्सी में पीस कर, तो उसका मैं बड़ी बनाऊँगी। तो मसाले डाल के सारे तैयार कर ली हूँ उसे। और यहाँ पर जो है मैं प्याज के पकौड़े बनाने वाली हूँ, तो इसकी तैयारी कर रहे हैं। तो इसमें हरी मिर्च और बेसन, प्याज और गरम मसाला, अदरक, ये सब सारी चीज़ें जो है मिलाकर नमक वगैरह तैयार कर ली हूँ। और बड़ी जो है उसके लिए मैं और सब्ज़ी में भी डालने के लिए मैं पहले से जो है धनिया को उलाकर और ज़ीरा जो है उसको भी गर्म करके और सौंफ और मेथी को अच्छे से जो है तवे पे उलाकर और सभी को मैं मिक्सी में अच्छे से पीस ली हूँ और पीस कर फिर मसाले तैयार कर ली हूँ। तो वही मसाले डाले हैं, गरम मसाले डाले हैं, बड़ी में हरी मिर्च डाली हैं और नमक और अच्छे से इसको जो है तैयार करके मैंने रख ली थी। और इसका भी मैं गोला तैयार करके रख ली हूँ। तो एक साइड में मैं जल्दी जल्दी से बड़ी और फिर ये जो प्याज के पकौड़े सब तल लूँगी। और पहले से जो है आलू मैंने उबाल कर रखी हुई थी, तो उसको मैं भून लूँ कर जो है तैयार करके इसके बाद रखूँगी। फिर ब्रेड पकौड़ा जो है तल लूँगी। उसके बाद जो है बड़ी और कढ़ी जो है ये बनाऊँगी और फिर चाय का टाइम हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लगा था इतना ही काम करने में, सारी चीज़ों की तैयारी करने में अकेले ही मैंने की थी। और उसके बाद जो है मैं चावल शाम में बनाऊँगी और रोटी बनाऊँगी। तो ये करते करते मुझे बहुत ज़्यादा टाइम भी लग गया था और तलते तलते ही तो पेट भी बढ़ जाता है इतना सारा जो है काम करने में। लेकिन हमने उतना ज़्यादा बनाए नहीं थे क्योंकि उतना हम खा नहीं पाते और बनाते बनाते थक जाते हैं। तो पहले ऐसा ही होता था, लेकिन अब मैं समझ बूझ कर बनाती हूँ, जितना मैं खाऊंगी उतना ही बनाऊंगी। तो यहाँ पूरा मेरा जो है बदन नहीं आया है, चेहरा जो है ऊपर मतलब दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे पता नहीं था कि नहीं दिखाई दे रहा है, तो सॉरी। और हमने जो है तल पूरा जो है ये तल कर उसके बाद सारे काम किए हैं। और कल भी जो है मैंने सफाई की थी और अभी भी बचा हुआ है, घर वगैरह लीपना है, क्योंकि जो भी कुछ पर्व होता है तो उसमें हम जो है साफ़ सफाई और घर जो है लीपते हैं। और अभी जो है काम बाकी है, अकेले करते हैं और थक भी जाते हैं। आज ही हम थक गए हैं, फिर कल जो है वो सफाई करना भी बाकी है और कपड़े भी साफ़ करने को है। लेकिन हम जो है जितना हो सकता है उतना काम करते हैं और जो छूट जाता है वो बाद में उसका जो है हम सोचते हैं बाद में करेंगे। तो जितना भी हमें हो सकता है उतना ही हम काम करेंगे। वैसे भी हम जो काम करते हैं तो जल्दी ही थक जाते हैं। तो प्लीज़ जो भी हमारे वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे व्यूज़ बहुत भी कम आते हैं। बहुत दिनों से मैं कोशिश कर रही हूँ, बना रही हूँ और बहुत ज़्यादा टाइम भी लगते हैं, बहुत से प्रोसेस जो है वो वो पूरा करना होता है और हमने बहुत कोशिश भी किए हैं और बहुत उम्मीद लगा कर बैठे हैं। तो इसके सिवा हमारे पास कोई काम भी नहीं है। बस हम जो है यही करेंगे और क्या कर सकते हैं, सिर्फ हम कोशिश करेंगे और आप सब पे जो है ये डिपेंड है कि आप सब हमारे वीडियो को जो है देखें और सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ये सब कर दें। तो प्लीज़ आप सब ज़रूर कीजिएगा, हमारे बात पर गौर कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। मैं जो है बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ, सोचती हूँ क्यों नहीं होता, बहुत से लोगों का होता है लेकिन हमारा हो ही नहीं रहा है, पता नहीं। कोई भी काम करते हैं तो वो पूरा अच्छा से हो ही नहीं पाता है और इसी से विश्वास जो है बहुत ही कम हो जाते हैं कोई काम करने में। तो अब जो है बहुत कम बचा था तलने के लिए, बहुत सारी चीज़ हमने तल चुके थे। तो बर्तन भी कुछ हो गया था तो साथ साथ हम सोचे कि बर्तन भी साफ़ कर लेते हैं। तो कढ़ी बड़ी जो है इसके लिए मैं जो है फ़ोरन गिरा रही थी। मेरे पास जो है इसमें तेज़पत्ता भी लगता है, मेरे पास नहीं था। तो मैंने जो है इसमें जीरा डाल के और लाल मिर्च और ये जो है धनिया पाउडर, जीरा धनिया पाउडर, गरम मसाला का पाउडर और कस्तूरी मिर्च ये सब डालकर और प्याज, लहसुन, अदरक, जीरा, दालचीनी और इलायची ये सब जो है मिक्सी में पीस कर हमने रखे हुए थे पहले से। और वही जो पाउडर वाला मसाला था उसको ये सब डाल के कस्तूरी मिर्च और जो है मेथी ये सब डालकर और अच्छे से हमने जो है दही डालकर और कढ़ी बड़ी बनाने के लिए रख दिए थे। उसके बाद जो है जल्दी जल्दी से मैं बर्तन जो है क्लीन करना शुरू कर दी थी। तो बर्तन साथ साथ धो लेते हैं तो लगता है कि काम हमारा जो है निपट गया है और बर्तन बहुत सारा हो जाता है। हम जब कोई सा भी काम करते हैं, खाना वगैरह बनाते हैं तो बर्तन बहुत सारा हो जाता है और बर्तन साफ़ करने के बाद ही लगता है कि हमारा काम जो है अब बहुत हद तक हो गया है। तो इसलिए मैंने सोचा कि काम होते होते जब तक वो होगा मैं बर्तन साफ़ कर लूँगी। तो हमने सारे बर्तन जो है साफ़ करके और फिर ऊपर जो है बर्तन स्टैंड पे रख लिए हैं। तो हमारा जो है बहुत ही कम बर्तन, एक दो बर्तन जिसमें काम हो रहा था वो सब बच गया था, जैसे कढ़ाई और बेसन का जो था कटोरा, ये एक दो बर्तन बच गया था और सारे जो है हमने साफ़ कर लिए हैं। तो हमारा काम जो है आधा अधूरा हो गया था क्योंकि चावल और चावल और रोटी ये सब बचे हुए थे और चाय बना, शाम को बनाना था तो ये कुछ काम बचे हुए थे। फिर रात का खाना खाकर हम सो जाएँगे। आज बहुत ज़्यादा थक गए हैं कि दो बजे से हमने जो तैयारी करना शुरू किए थे तब से शाम, रात हो गई थी। रात तक जब तक खाना नहीं खाए थे तब तक तो काम ही होता रहा था तो तब तक काम किए थे।
सभी शाम के सात बजे हैं और मैं जो है चावल चढ़ा दी हूँ। तो आ, इस बार दो दिन का होली है, कल और परसों है और आज holika dahan है। तो holika dahan के दिन जो हम बनाते हैं, कढ़ी बड़ी बनाते हैं और प्याज के पकौड़े वगैरह जिसको जो पसंद है वो बनाते हैं, भटभट बनाते हैं। तो जिसको जो पसंद है और जितना खा पाते हैं वो बनाते हैं। तो आज मैं दो बजे से लगी थी काम में और दो बजे से शुरू की थी। बीच में बस कड़ी बड़ी बनाने के बाद हम आधे घंटे के लिए चाय वगैरह पी थी। उसके बाद फिर से हमने आटा लगाए और चावल चढ़ाए हैं और चाय भी दो बार हो चुका है। एक बार तो हम सब पिए थे और एक बार जो है मजदूर आए थे आज तीन काम था तो उनके लिए और सुबह में खाना भी बनाए थे उनके लिए। तो किसी न किसी किसी दिन बहुत ज़्यादा काम हो जाता है और आज वही दिन है, आज हमारे पास बहुत ज़्यादा काम था और हमने ब्रेड पकौड़ा भी बनाए हैं और प्याज के पकौड़े भी बनाए हैं और बड़ी बनाए हैं, बड़ी कढ़ी बड़ी बनाए हैं। बस ज़्यादा हमने कुछ नहीं बनाया, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा टाइम लगा, उसका सारे को तैयारी की है और बनाए हैं। पूरा गंदा भी हो गया तो अभी जब खाना बन जाएगा उसके बाद हम जो है पूरा पोंछ देंगे। जब हम किचन में बहुत ज़्यादा काम करते हैं, कोई विशेष खाना बनता है विशेष दिन में या विशेष खाना बनता है किसी भी दिन, विशेष दिन तो आज है तो पूरा गंदा हो जाता है और बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है तो उसके बाद साफ़ करना ज़रूरी है। तो अभी मैं साफ़ करूँगी जब मेरा खाना बन जाएगा तब। और हमने जो है दो दो रोटी और चावल जो है ये शाम में खाएँगे। तो कढ़ी बड़ी के साथ हमें रोटी भी बहुत पसंद है, चावल से ज़्यादा पसंद है रोटी। तो ब्लॉग बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो कल वाले वीडियो में आप सबसे मिलूँगी। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।